दोस्तों, आप लोग कैसे हकीकत में हाइट बढ़ा सकते हैं, इसके ऊपर पूरी रिसर्च करने के बाद यह वीडियो फुल डिटेल में बनाई जा रही है और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपकी हाइट बढ़ती कैसे है और आप अपनी हाइट को बढ़ा कैसे सकते हैं। दोस्तों, कई सारे लोगों के मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि सर आप एक वीडियो फुल डिटेल में बना दो, बार बार हमें कोई दूसरा वीडियो देखना ना पड़े। तो दोस्तों, यह वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है क्योंकि फुल डिटेल में बताने में समय अधिक लगता है, इसी वजह से यह वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पहले जानेंगे कि आपकी लंबाई मतलब हाइट बढ़ती कैसे है। इसके बाद हम जानेंगे कि किन किन गलतियों से आपकी हाइट नहीं बढ़ती है और इसके बाद हम जानेंगे 18 या 20 साल के बाद आपकी हाइट बढ़ती है या फिर नहीं बढ़ती है। अगर 18 या 20 साल के बाद हाइट बढ़ती भी है तो हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमारी हाइट बढ़ेगी या नहीं। इसके बाद हम जानेंगे अगर आपके माता पिता की हाइट छोटी है तो आपकी हाइट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। दोस्तों, वीडियो का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर आपकी हाइट बढ़ना रुक गई है या फिर बहुत धीरे बढ़ रही है तो आप इसे तेजी से कैसे बढ़ा सकते हैं, इसके बारे में भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले जल्दी से जान लेते हैं कि आपकी हाइट बढ़ती कैसे है। दोस्तों, आपके शरीर में कई सारी हड्डियां होती हैं, जब वह बढ़ती हैं तब आपकी हाइट बढ़ती है। दोस्तों, लंबाई बढ़ाने की शुरुआत हमारे दिमाग से होती है। सबसे पहले दिमाग में मौजूद हाइपोथैलेमस एक हार्मोन्स रिलीज करता है जिसे ग्रोथ हार्मोन्स कहते हैं। यह ग्रोथ हार्मोन्स पिट्यूटरी ग्लैंड में पहुंचता है। पिट्यूटरी ग्लैंड इस हार्मोन्स को फिर से रिलीज करती है। इसके बाद यह ब्लड में ट्रेवल करते करते हमारे लीवर में पहुंचता है। देखिए, यह है लीवर, यहीं से हाइट बढ़ने की शुरुआत होती है। यह हार्मोन्स जब बोन में पहुंचता है मतलब ग्रोथ हार्मोन्स, तब यहाँ पर नए टिश्यू का निर्माण होता है। नए टिश्यू का निर्माण होने से आपकी कई सारी बोन्स बढ़ती हैं, जैसे स्पाइनल, फिबुला, टिबिया, फीमर। जब यह बोन्स बढ़ती हैं तब आपकी हाइट बढ़ती है। दोस्तों, अब आपको यह तो पता हो गया कि आपकी हाइट बढ़ती कैसे है, लेकिन अब आप वह काम करें जिससे आपके बोन्स के अंदर ज्यादा से ज्यादा नए बोन टिश्यू बने, जिससे आपकी हाइट तेजी से बढ़ेगी। तो दोस्तों, आगे हम दो कॉमन एक्सरसाइज बताएंगे, इसके साथ साथ कुछ कॉमन डाइट बताएंगे जिसकी मदद से आप अपने बोन्स में ज्यादा से ज्यादा नए बोन्स टिश्यू बनाकर हाइट बढ़ा सकते हैं। लेकिन पहले हम यह जानते हैं कि किन किन गलतियों से हमारी हाइट नहीं बढ़ती है। दोस्तों, हाइट न बढ़ने की पहली गलती होती है डेली रूटीन में फिजिकल एक्टिविटी का ना होना, क्योंकि जब आप डेली लाइफ में फिजिकल एक्टिविटी मतलब एक्सरसाइज, मॉर्निंग वॉक या मेहनत का काम जैसी फिजिकल एक्टिविटी नहीं होंगी तो ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स मतलब HGH तेजी से रिलीज नहीं होगा। तो अगर आप इसे नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दूं, HGH hormones वह हार्मोन्स होता है जो कि सबसे ज्यादा जरूरी होता है आपकी हाइट बढ़ाने के लिए, क्योंकि जब HGH hormones आपकी बॉडी में बढ़ता है तभी आपके बोन्स के अंदर नए बोन टिश्यू ज्यादा बनने लगते हैं, जिससे आपकी हाइट बढ़ती है। अगर आप फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हैं तो आपकी हाइट बढ़ने के चांस कम हो जाते हैं, इसीलिए यह गलती आपको भूल कर भी नहीं करनी है। हाइट ना बढ़ने की दूसरी गलती है स्मोकिंग और अल्कोहल का सेवन करना। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो इससे भी आपकी हाइट पर असर पड़ सकता है, क्योंकि स्मोकिंग करने से डायरेक्ट हाइट पर असर पड़ता है, क्योंकि सिगरेट में निकोटीन जैसी कई सारी नुकसानदायक केमिकल पाए जाते हैं जो कि आपकी बॉडी में ऑर्गन्स के काम करने की कैपेसिटी को कम कर देते हैं, जिससे आपकी हाइट ग्रोथ पर काफी असर पड़ता है। और अल्कोहल से भी आपकी लंबाई पर फर्क पड़ता है, क्योंकि 20 साल की उम्र तक आपकी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन्स तेजी से बनते हैं, जिनसे मसल्स और हड्डियों की ग्रोथ तेजी से होती है। साथ में आपके अंदर सेक्स हार्मोन्स भी इसी टाइम में ज्यादा बनते हैं। एक रिसर्च में पता चला है कि अगर आप अपनी हाइट ग्रोथ की उम्र में शराब या अल्कोहल का सेवन करते हैं तो इससे ग्रोथ हार्मोन्स बनने की प्रोसेस काफी धीमी पड़ जाती है, जिससे बोन्स और मसल्स की ग्रोथ तेजी से नहीं हो पाती है, जिससे कि आपकी हाइट नहीं बढ़ती है। तो यह भी गलती आपको नहीं करनी चाहिए। हाइट ना बढ़ने की तीसरी गलती है ज्यादा मात्रा में मास्टरबेट करना। अगर आप ज्यादा मात्रा में मास्टरबेट मतलब हस्तमैथुन करते हैं तो इससे भी आपकी हाइट पर काफी ज्यादा असर पड़ता है, क्योंकि आपको पता है 20 साल की उम्र तक आपकी बॉडी में सेक्स हार्मोन तेजी से बनता है, जो हमारी बॉडी के विकास के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। अगर आप रोजाना मास्टरबेट करोगे, मतलब जो कुछ भी खाओगे उसे इंस्टेंट निकाल दोगे, तो आपकी बॉडी का विकास और हाइट ग्रोथ दोनों रुक जाएगा, जिससे आपकी हाइट नहीं बढ़ेगी। वैसे तो महीने में 1-2 बार इसे करने से विशेष कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन अगर आप रोजाना यह गलती करते हैं तो इसे ना करें, इससे आपकी हाइट नहीं बढ़ती है। हाइट ना बढ़ने की चौथी गलती है भरपूर मात्रा में नींद ना लेना। तो दोस्तों, भरपूर मात्रा में नींद ना लेने से भी आपकी हाइट ग्रोथ रुक जाती है, क्योंकि आजकल लड़के और लड़कियां देर रात तक फोन का इस्तेमाल करती हैं, जिस वजह से रात में काफी देर में सोते हैं। तो यह एक बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि हम आपको बता दें ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स यानी कि HGH सोते समय ही हमारी बॉडी से तेजी से रिलीज होता है, जिससे हमारी हाइट बढ़ती है। और जब आप देर से सोते हैं तो आपका स्लीप साइकिल खराब हो जाता है, यानी कि देर से जब सोते हैं तो देर से ही उठते हैं, तो इस वजह से सही से आपकी बॉडी में ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स नहीं बन पाता है, जिससे आपकी हाइट नहीं बढ़ती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। हाइट न बढ़ने की पांचवी गलती है प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स वाली डाइट न लेना। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर आप बाहर का भोजन करते हैं, फास्ट फूड खाते हैं, तो इसे आप तुरंत बंद कर दें, इससे आपकी हाइट ग्रोथ नहीं हो पाती है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हाइट ग्रोथ के लिए सबसे इंपॉर्टेंट आपकी डाइट ही होती है। आपको डाइट में क्या क्या चीजें लेना चाहिए यह हम आगे आपको बताएंगे। हाइट ग्रोथ ना होने की छठवीं बड़ी गलती है बहुत सी एक्सरसाइज हैवी वेट के साथ करना। आप लोगों ने कई बार सुना होगा कि एक्सरसाइज करने से हाइट रुक जाती है, तो यह बिल्कुल गलत है। कुछ एक्सरसाइज ऐसी होती हैं जिन्हें ज्यादा वेट के साथ परफॉर्म करने से आपकी रीढ़ की हड्डी मतलब स्पाइनल कॉर्ड पर ज्यादा प्रेशर आता है, जिससे आपकी हाइट रुकने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो ज्यादा वेट वाली एक्सरसाइज आपको नहीं करनी चाहिए, जिससे आपकी हाइट रुक जाती है। दोस्तों, उन दो जबरदस्त एक्सरसाइज के बारे में आगे हम बात करेंगे जिससे आपकी हाइट बहुत तेजी से बढ़ेगी। लेकिन पहले हम यह जानते हैं कि 18 या 20 साल के बाद आपकी हाइट बढ़ती है या फिर नहीं बढ़ती है। तो दोस्तों, आपने सुना होगा कि 18 साल तक ही लंबाई बढ़ती है, लेकिन यह एक एवरेज लगाया गया है कि 18 साल तक लंबाई बढ़ती है, लेकिन कई लोगों की लंबाई 20 साल से लेकर 25 या फिर 28 साल तक भी बढ़ती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बताई गई सभी जरूरी चीजें अगर आप फॉलो करते हैं तो आपकी हाइट 25 से 28 साल की उम्र तक अपनी हाइट को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके माता पिता की हाइट कम है तो आपकी हाइट बढ़ेगी या नहीं, तो इस बात में कोई शक नहीं है। अगर आपके माता पिता की हाइट छोटी है तो आपकी भी हाइट छोटी होगी, क्योंकि ऐसा माँ बाप से मिलने वाले जेनेटिक की वजह से होता है। लेकिन आपने ऐसा भी देखा होगा कि माँ बाप की हाइट कम होती है और बच्चों की हाइट लंबी हो जाती है। तो कम हाइट वाले माँ बाप से मिलने वाले जेनेटिक के बाद भी आप अपनी हाइट को बढ़ा सकते हो। बस आपको उसके लिए कुछ मेथड्स और टेक्निक के बारे में पता होना चाहिए। तो दोस्तों, चलिए बात करते हैं, अगर आपकी हाइट नहीं बढ़ रही है या बढ़ना रुक गई है तो आपको तीन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जिनमें पहली है डाइट, मतलब कि आप जो कुछ भी खाते पीते हैं। दूसरी है एक्सरसाइज और तीसरी है लाइफस्टाइल, मतलब आप दिन भर किस तरह से रहते हैं, क्या करते हैं। तो चलिए सबसे पहले डाइट की बात कर लेते हैं। तो देखिए, हाइट बढ़ाने के लिए कुछ जरूरी न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो सबसे जरूरी होते हैं हाइट बढ़ाने के लिए। तो दोस्तों, डाइट में आपको हरी पत्तेदार सब्जियां ज्यादा मात्रा में खानी है। दूसरा, आपको अंडे, रोजाना आपको 1 या 2 अंडे अपनी डाइट में जरूर शामिल करना है। और तीसरा है फल।
फलों में आपको अनानास मतलब पाइनएप्पल, इसके अलावा सभी तरह के फलों का ज्यादा इस्तेमाल करने की कोशिश करना है। इसके अलावा आता है चिकन, जो आपकी हाइट ग्रोथ में काफी फायदेमंद होगा। इसके बाद आपको बीन्स मतलब दालें अपने खाने में ज्यादा इस्तेमाल करना है। इसके अलावा सर्दियों के मौसम में शकरकंद का भी आपको इस्तेमाल ज्यादा करना है। इसके अलावा जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं जैसे दूध, पनीर, चीज, दही और घी, इन चीजों का भी इस्तेमाल आपको ज्यादा मात्रा में करना है। दोस्तों, यह सभी चीजें जो मैंने आपको बताई हैं, इन्हें आपको एक दिन में नहीं खाना है। इन चीजों का इस्तेमाल आपको डेली लाइफ में ज्यादा से ज्यादा करना है। दोस्तों, यह वही चीजें हैं जो आपकी हाइट बढ़ाने में बहुत ज्यादा फायदेमंद होती हैं। इसके अलावा आप लोग अश्वगंधा पाउडर भी ले सकते हैं जो आपकी हाइट बढ़ाने में काफी मदद करेगा, क्योंकि अश्वगंधा आपका बोन टिश्यू काफी तेजी से बढ़ाता है। तो आप लोग शाम को सोते समय एक चम्मच अश्वगंधा पाउडर को एक गिलास गुनगुने दूध के साथ ले सकते हैं। दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं एक्सरसाइज के बारे में। दोस्तों, अगर आप हाइट बढ़ाने की इच्छा रखते हैं तो आपको डेली रूटीन पर एक्सरसाइज या एक्टिविटी जरूर करनी चाहिए। तो दोस्तों, यह दो एक्सरसाइज हैं, पहली है रोप जंपिंग और दूसरी है रनिंग। इसके अलावा स्ट्रेचिंग और हैंगिंग एक्सरसाइज भी हाइट बढ़ाने में काफी फायदेमंद होती हैं। तो दोस्तों, डाइट और एक्सरसाइज के बाद तीसरी बात जो आपको ध्यान में रखनी है वह है लाइफ स्टाइल। तो दोस्तों, लाइफ स्टाइल में सबसे पहले हम सोने और जागने की बात करते हैं। तो सोने का सबसे सही समय 10 बजे होता है और जगने का सुबह 4 से 6 बजे होता है, क्योंकि इस समय आपके शरीर में ज्यादा मात्रा में ग्रोथ हार्मोन्स बनते हैं। तो दोस्तों, आपको शाम को 10 बजे सोना है और सुबह 4 से 6 के बीच जग जाना है, यानी कि 7 से 8 घंटे की नींद आपको रात में पूरी करनी है। इसके अलावा दिन भर में 3 से 4 लीटर पानी आपको जरूर पीना है। जब भी आप सुबह बिस्तर से उठते हैं तब आपको 1 से 2 ग्लास रूम टेम्परेचर में रखा हुआ पानी जरूर पीना है। इसके अलावा सुबह सुबह एक्सरसाइज करने के 30 मिनट बाद नाश्ता कर लेना है। याद रहे, नाश्ता थोड़ा सा हैवी करना है। दोस्तों, अगर आप दिन भर बैठे रहते हैं या बैठे रहने वाला काम करते हैं तो आपको कुछ समय बीच में निकालकर थोड़ा सा घूमना टहलना है या फिर स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज जरूर करना है। और आपको कोशिश करनी है कि दिन भर में 10-15 मिनट साइकिलिंग या मेहनत वाला काम जरूर करना है। तो दोस्तों, अगर आप यह सारी चीजें फॉलो करते हैं तो आपकी हाइट बहुत तेजी से बढ़ेगी और बहुत जल्दी बढ़ जाएगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।